बच्चों और नाबालिगों की आकस्मिक मृत्यू लेखक पीयूश महता, निवासी नानपुरा, सूरत 3,095,001, गुजरात, भारत, प्रकाशित गुजरात मेत्र, सूरत, दिनाक, 14 सितंबर 2023 खंड़ चर्चापत्र शून की पिछले दो-तीन वर्षों में विशेशकर कोरोना और फिर सामुहिक टीकाकरन अभियान के बाद युवाओं और वयसकों में आकस्मिक रिदै रोग की खबरों में भारी उच्छा लाया है, अब ऐसी खबरे नाबालिगों के बारे में भी आने लगी है, पहले डॉक्टरों सहित कुछ लोग गतिहीन जीवन और जंक फूड को इसका कारण मानते थे लेकिन अब मैंने राजकोट में एक गुरुकुल के छात्र और एक मजदूर के दो मामले पड़े तो लोगों के मन में ये सवाल क्यों नहीं उठता कि गुरुकुल के छात्रों का जीवन भोजन के मामले में भी अनुशासित होता है जहां शायद जंक फूड तो क्या यहां तक की चाय और कौफी की भी अनुमती नहीं है? क्या यह विचार करने का विशय नहीं है? मोटापा और जंक फूड कोई आजकल की बात नहीं रह गई है इसका तात्पर्य ये कतई नहीं है कि कोरोना से संक्रमित और या टीकाकृत प्रत्येक व्यक्ती की ऐसी मौत होती है या होगी लेकिन प्रत्येक व्यक्ती की व्यक्तिगत शारीरिक प्रकृती के आधार पर इसके अच्छे या हानिकारक प्रभाव अवश्य होता है फूम के ठक के जमने से मौत के कारण इंग्लेंड ने अपने देश में आविश्कृत और पेटेंट कराए गए टीके का उप्योग बंद कर दिया और उसके आविशकारक ने भी अपने टीके के लिए चेतावनी जारी कर दी और यूरोप ने भी इसका अनुसरन किया पर भारत में कार्यालेयों अस्पतालों में इसी ठीके का भारतिय संसकरण पेश किया गया और सरकार ने इसे लगवाना दुकान मालिकों और कर्मचारियों के लिए काम पर उपस्थित होने के लिए लगभग अनिवार्य बना ही लिया था जबकी स्वदेशी वैक्सीन का इस्तेमाल कम और एस्ट्राजेनेका की स्वदेशी कोलुब्रेसन वाली वैक्सीन का ज्यादा इस्तेमाल किया गया प्लेसिबो भी दिया गया जिसका रिकॉर्ड केवल सरकारी स्तर पर ही रखा गया यह मान लेते हैं कि जिन लोगों को प्लेसिबो दिया गया उनमें मनोवे ज्यानिक कारणों से प्रतिक्रिया के लक्षन भी दिखे है जा सकते और जिन लोगों को सही टीका दिया गया है उन्हें कुछ मामलों में कोई प्रतिक्रिया नहीं हो सकती है और इसके विप्रीत भी हो सकता है अगर कोरोना थोड़ी मात्रा में भी हुआ हो और उससे निकलने वाला व्यक्ती भी ब्लड क्लोटिन की समस्या का शिकार हो सकता है तो कम मात्रा में कोरोना के लक्षन पैदा करने वाली वैक्सीन का कमजोर वाइरस भी रक्त का थक्का जमना या गाड़ा होने का कारण बन सकता है हो सकता है कि एक टीका लगाया हुआ वयस्क व्यक्ती रक्त के थक्कों को रोकने के लिए पहले से ही रक्त को पतला करने वाली दवाएं ले रहा होगा, तो ये इस प्रकार के रक्त जम जाने की समस्या का शिकार होने से बच रहे हो हालां की सरकार ने आधिकारिक तोर पर भारतिय चिकित सा अनुसंधान परिशद को ना बालिगों युवा वयसकों और वयसकों के बीच अचानक हरिदय विफलता से होने वाली मौतों की जांच करने का काम सौपा है लेकिन वे टीके को इस प्रकार की मौतों का कारण ठहराए ऐसी संभावना नहीं दिखती हैं और ऐसी मौतों की रिपोर्ट करने में लंबा माय लेंगे लेकिन हरिदय विफलता से बचने के लिए एहतियात के तौर पर प्रत्येक कोरोना प्रभावित और टीका करन वाले वयसक व्यक्ती को समय समय पर रक्त द्रफ स्तर की जांच करवानी चाहिए और यदी आवश्यक हो तो अपने एमडी हरिदय रोग विशेशग्य से परामर्ष लें और एस्पिरिन आधारित दवा लें यहां चने मम्रे की तरह एस्पिरिन लेने की बात बिलकुल नहीं है और इससे होने वाले पेट और आथों के अलसर की संभावना को भी ध्यान में रखना चाहिए लेकिन मीडिया रिपोर्टों के अनुसार ऐसी मौतों के लगातार मामलों की जांच में ICMR को ऐसे मृत व्यक्तियों के परिवार के सदस्यों और उनके परिवार के डॉक्टरों या MD सलाहकारों यदी कोई हो उनसे विवरन प्राप्त करके उनके विशलेशन किये गए विवरन का खुलासा करना आवश्यक लगता है कितने कोरोना पीरित ठीक हुए और या कितनों को टीका लगाया गया प्लेसीबो या वास्तविक जैसे विवरन जनता के सामने आने चाहिए नानपुरा, सूरत, पियूश महता यह मेरी गुजराती लिखाई का हिंदी अनुवादन है जो गूगल अनुवादक द्वारा किया हुआ है जिसमें जरूरत के हिसाब से बदलाव किया हुआ है अच्देंटल अट्स अचिल्रन अनुवाद्ट यूश मेहता, रESIDENT ननपूरा, सूरत-395001, गुजरात, इंदिया, पुजरात-Mitra, सूरत, देट 14th of September 2023, section, चर्चापत्र since in the last two three years especially after corona and then the mass vaccination campaign there has been a huge increase in the news of sudden heart diseases among youth and adults now such news has started coming about minors also earlier some people including doctors considered sedentary life and junk food to be the cause but now i read two cases of a gurukul student and a labor in raj court so why this question does not arise in the minds of people that the life of gurukul students is disciplined even in the matter of food where may be junk food so what even tea and coffee are not allowed is this not the subject of consideration obesity and junk food are no longer things these days only this does not at all mean that every every person infected and or vaccinated with corona has or will die but depending on the individual physical nature of each person it must have good or harmful effects due to deaths due to blood clots england stopped using the vaccine invented and patented in their country and its inventor also issued warnings for his vaccine in europe also followed it but in india the indian collaborated version of the same vaccine had been made almost mandatory for shop owners and employees to attend work while the totally indian vaccine was used less and astrazeneca's indian version made in collaboration vaccine was used more placebo was also given the record of which was kept only at the government level it could be believed that people who were given a placebo may show symptoms of reaction due to psychological reasons and people who were given the correct vaccine may not have any reaction in some cases and vice versa even if persons mildly affected by corona may also suffer from blood clotting problems then the weak virus in the vaccine that causes symptoms of corona in small quantities can also cause clotting or thickening of the blood dot it is possible that a vaccinated adult may already be taking blood thinners to prevent blood clots so they may be protected from this type of blood clotting problem although the government has officially tasked the indian council of medical research to investigate sudden heart failure deaths among minors young adults and adults they do not appear to blame the vaccine for such deaths and it will take a long time to report such deaths but to avoid heart failure as a precaution every corona affected and vaccinated adult person should get the blood fluid level checked from time to time and if necessary consult their md cardiologist and take aspirin medicine there is no point in taking aspirin like gram mamra and the possibility of stomach and intestinal ulcers due to this should also be kept in mind but as per media reports in investigation of frequent cases of such deaths icmr is required to disclose the analyzed details of such deceased persons by obtaining details from them and their their family members and their family doctors or md consultants seems necessary that detail such the deceased persons as how many of them have recovered from corona and or how many have been vaccinated placebo or real should be made public nan pura surat piyush mehta it was translation of my gujarati article with google translate first in hindi and from hindi to english with necessary changes as google translate is not totally perfect and it translates words perfectly but not full sentences in a true manner balako ane sagiro naam paan akasmik mhruttyu lekha piyush maheta nivasi naampura surat 35001 gujarat bharat prakashit gujarat mitra surat tariq chaudh september 2003-2023 vibharat charcha patr ghana wakhatthi jyuvanon ane proudh vyakttiyo akasmik hruuday rogna samaacharo maanghad bahar noo uchhalo chella 223 vrsh maanj visheshkarinne corona ane tete pachi sámuhi krasi karan jhuumbesh pachi aaviyo tete pachi havye sagiro vishepan ava samaacharo ava sharu thai gaya chhe agao bethaduun jyuvan ane junk food nene a maate dhokataro sahit ketlaak lokoe karen rup maanjya pann hal rajkoot nang guru kur nang vidyarthi no ane ek shram jivy noe mb kis sa avaanchya tato loko nang man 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 keem sawaal nathi utto khe guru kur nang vidyarthi o nang jivan khora bábate pann shist buddhoye chhe jyakadach junk food to shuung charn coffee nipan chhut nahing hushet to a bábat vicharñi a bábat nathi shuung med swita ane junk food chek aajkal na nathi jahing evun janaova noo bilkul ane ase nathi khe korona ghrasit ane athwa rasi kruut dharek vyakti ava mruthi unei paham e chhe khe paham she pann dharek vyakti nini potea nini vyakti gat shariirik prakruuti ane aadhar e terni sari khe nuqsahn karta asar jarruur thati hoye chhe. England e potea nana dèš maang shodha ely ane patent prapta rasi nho upyog lohi na ganthavavati thata mruthi unei kárañe atakavyo hatho ane terni shodha kepan potea nini shodhali rasi maate saavachetiti nho surkardiyo hatho ane europe. terni paglai chaliyo hathu ane terni jha bharati aavruthi ofiso. dhavahana ane dhukano na malik ane karmchariyo nene kám par haajar raheva maate sarakarye lagabhag farjiyat kari. jyare dèši banaavatni rasi pramahan maang ochi upyog maang lewaai. ane estra zeneka nini dèši kolobret rasi vadhu vapraai. placibo pann apai jeno record fakta sarkariz tare jahashe. maani lai eke placibo apai hoi tiemne pann prathikriya nang chin ho mansi kkaran sar pann dhekhaya hoi. ane jemane sachi rasi api hoi tiemne koi koi kisah maang koi jah prathikriya janaayi nahing hoi ane tenaanthi viprit pann hoi shakhe. jyo korona alp pramahan maang pann thayo hoi ane tiemang thii bahaar avanar vyakti pann lohi ganthavani taklifni shikar bani shakhe. to tenni rasi nang nabada karela vayaras pann jay korona nang alp matra nang lakshan peda kare tiemang lohi. ganthavani ke ghatta thavanu ng lakshan pann peda kari jah shakhe. bani shakhe ke rasi kruth praudh vyakti lohi pattrum rakhwaani dhwa pahe lethi jalee tah hoi lohi ganthavani shakhe tathhi bachi rahya hoi. sara kare sattavar rite bhali shaghiro. jyuvano ane praudh loko nang akasmic cardiac failure thii thata mhrutyu niti tapas indian council of medical research nere sompi hoi pann teo rasi nere karen rup bhaagye jathe ravshe ane samay pann lambo lhe shet tiyan sudhi maana. prakar nang mhrutyu nang samachar samaanyya rupay aavta jah rahe she. pann loko e jathe kardiak failure thawathi bachwa maate saavachethi rupay dharek korona ghrasth ane rasi kruth praudh vyakti lohi niti pravahita nang pramahni niti tapas jarur samay samayi samayi ppar karavata rahe ane jarur pade to pota na md. kardiologisht nini salah lai aspirin adharit dhavah jarur lhe. ahi ng aspirin dhani chanani jem levani vat bilkul na thii ane tena thii thati amlapitt kya hojri ane antarada nang chanda padevani shakjata pann dhiyanamang jarur rakhwanee chhe j. pann vijanu maadhyamu nang samaachar pramahni ava mruthiw nang vaharanwavar banatatah kis sao niti tapas mang ICMR ava mruthiw pahameli vyakti o vishe tema nang parivar janon ane tema nang family doctor kye joh hojto tema nang MD salahkaro. paas eathi pann vigatot praapta karii pruathakkaran kareelii vigatot jaheer karvahanum jarurii janahe chhe. visheish rupi ketila korona nobo bani sara thayahata ane ane athwa ketila plesibo kye kharii rasi kruth hata jewi vigatot praja samaksh aavvii jarurii chhe. नाम पूरा सूरत पियुष महिद्दा